तस्वीरों में चोरी के आरोप में पकड़े गए किशोर के साथ कुछ लोग मारपीट करते नसरा रहे हैं। बताय जा रहा है कि कटिहार के 40 हाट में फल दुकान में चोरी करते एक नाबाली को स्थानिय दुकानदारों ने रंगे हाथ पकड़ लिया और फिर उसकी जम कर धुनाई की गई। कतित चोर कदवा रामपारा का रहने बाला है और देर शाम फल दुकान से इलेक्ट्रोनिक तराजू और 5000 रुपे की चोरी करते दुकानदार ने रंगे हाथ पकड़ लिया। आरोपी पहले भी चोरी की घटनाओं को अंजाम दे चुका है। घटना की सूचना मिलने पर पहुंची पुलस ने आरोपी नाबालिक चोर को मुक्त करवा कर अपने साथ ले कर गई। उधर चोर की पिटाई का वाइरल वीडियो की पुष्टी करते हुए पुलस ने आरोपी नाबालिक चोर की पिटाई की बात को स्विकारा है। इस समद में मुझे भी यह मारपीट की वीडियो पराप्त हुआ है जिसमें देखिए अपनावालिक चुरसी से मांदगर की काफी पी टेक करिया है। इस समद में यह वाइरल वीडियो मुझे भी मिला है और वीडियो को फरवाट करते हुआ एक सरे के लिए आपको बोला है और विद्वार बताया कि यह उनका की टीम भी चली गई है इस समद में जो उनके विद्व कराब क्या होगा हम लोग प्रात्त की दर्ज करेंगे और आरूपी के शरीर पर पिटाई से जखम के निशान मिलने की बात कही जा रही है और वाइरल वीडियो से पहचान कर कानून को हाथ में लेने वाले ऐसे लोगों के खिलाफ कानूनी कारवाई करने की बात कही गई है देश में पुलस है, अदालते है, कानून व्यवस्था है, फिर चोरी के आरोप में देवा की अदालत चलाने की हिम्मत लोगों में कहां से आ जाती है कटिहार से विपुल राहुल बिहार तर